आज के अनंत का फंडा के एपिसोड में वापस से सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे एक और नए आईपीओ के बारे में जो इसी वीक ओपन होने वाला है। कंपनी का नाम है baazar style retail limited. मुझे पता है अभी अनंत का फंडा के एपिसोड्स में मुझे आईपीओ को भी डिस्कस करना पड़ रहा है बिकॉज मार्केट में आईपीओ आ ही इतने ज्यादा रहे हैं। I hope as an IPO investor आप मार्केट में यूज भी कर रहे होंगे आईपीओ के रिलेटेड इंफॉर्मेशन और वीडियोस को। एकदम बेसिक बात से स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ग्रे मार्केट प्रीमियम से, जिसमें सबसे ज्यादा इंटरेस्ट रहता है आप में से काफी लोगों को। एज पर सोर्सेस इस आईपीओ का प्राइस है थ्री एटी नाइन रुपीज और ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है वन फोर्टी रुपीज का, रफली थर्टी सिक्स परसेंट का ग्रे मार्केट प्रीमियम। रिटेल में एक लॉट में अलॉटमेंट मिलने पे चार हजार रुपए के आसपास का प्रॉफिट और एचएनआई कैटेगरी में फिफ्टी फाइव थाउजेंड के आसपास के प्रॉफिट की एक्सपेक्टेशंस बनी हुई है। कंपनी दो हज़ार तेरह में इनकॉर्पोरेट हुई थी। फैशन रिटेल ये ऑपरेट करती है उड़ीसा में और वेस्ट बंगाल में। देखो, जो ये पहली लाइन मैंने बोली ना, यहीं पे कंपनी की एक मेजर रिस्क भी आपके सामने आ रही है कि इनका बहुत ही ज्यादा कंसंट्रेटेड बिजनेस है, तो कंसंट्रेशन रिस्क है in terms of geographic location. Plus इनका ये भी रिस्क है कि जो इनके नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स है वो भी काफी कंसंट्रेटेड है, मेनली अपैरल्स के अराउंड इनका सारा बिजनेस रोटेट करता है और ये एक ऐसा सेगमेंट है जो बहुत ही ज्यादा फास्ट मूविंग है। आज आपको कोई कपड़ा पसंद आ रहा है, फैशन पसंद आ रहा है, अगर ब्रांड ने उसको बढ़ते हुए समय के साथ और चेंज होते हुए समय के साथ अपडेट नहीं किया तो एक मेजर रिस्क आती है। ये बहुत कॉम्पिटिटिव बिजनेस है, ये हम सभी को हमेशा पता है। थर्टीएथ ऑफ अगस्त को आईपीओ ओपन होने वाला है, थर्ड ऑफ सितंबर को क्लोज होगा, अलॉटमेंट डिसाइड हो जाएगा फोर्थ ऑफ सितंबर को, रिफंड मिल जाएगा आपको अपना पैसा या अनलॉक हो जाएगा पैसा या फिर शेयर्स मिल जाएंगे फिफ्थ को, और टेंटेटिव लिस्टिंग की डेट है सिक्स्थ ऑफ सितंबर। रिटेल में टोटल आपके थर्टी एट शेयर्स का एक लॉट हो जाएगा fourteen thousand seven eighty two rupees का। रिटेल में जैसे ही one lakh ninety seven thousand three ninety three applications आएगी, ये आईपीओ वन टाइम सब्सक्राइब होगा। मतलब बहुत बड़ा नहीं है आईपीओ का साइज, पर छोटा भी नहीं है। एचएनआई स्मॉल की कैटेगरी में फोर्टीन लॉट्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, two lakh six thousand nine forty eight rupees का एक बास्केट बनेगा और यहां पे आपको टोटल जैसे टू थाउजेंड एंड फोर्टीन एप्लीकेशंस आएगी, एक टाइम कोटा पूरा हो जाएगा। और एचएनआई बिग कैटेगरी में फोर थाउजेंड ट्वेंटी एट एप्लीकेशन आते ही एक कोटा पूरा हो जाएगा। मिनिमम आपको अप्लाई करना पड़ेगा सिक्सटी एट लॉट्स के लिए एचएनआई बिग की कैटेगरी में। आईपीओ का टोटल साइज है एट थर्टी फोर करोड़ का, फ्रेश इशू है वन फोर्टी एट करोड़ का और मेजर होने वाला है ओएफएस। सेकंड नेगेटिव पॉइंट, देखो मैं आपके साथ डिस्कशन करते वक्त नेगेटिव और पॉजिटिव पॉइंट भी बताता जा रहा हूं। यहां पे एक और छोटा सा नेगेटिव पॉइंट आता है कि भाई ओएफएस बहुत बड़ा है, वैल्यूएशन पे ध्यान देना पड़ेगा। एनएसई बीएसई दोनों पे लिस्टिंग होगी। प्राइस बैंड थ्री सेवेंटी से लेके थ्री एटी नाइन के बीच का है। कट ऑफ प्राइस चूज होती है रिटेल में और एचएनआई कैटेगरी में थ्री एटी नाइन आपको टाइप करना पड़ता है। रिटेल के लिए थर्टी फाइव परसेंट, क्यूआईबी के लिए फिफ्टी परसेंट और एचएनआई कैटेगरी के लिए फिफ्टीन परसेंट का कोटा है। कंपनी के फाइनेंशियल्स के ऊपर अगर आप नजर डालोगे तो कंपनी के टोटल एसेट्स है इलेवन हंड्रेड सिक्सटी फाइव करोड़ के आसपास के। डिसेंट ग्रोथ रेट थोड़ी है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। अगर आप प्रॉफिट की बात करोगे तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आपके लिए कंपनी के लिए निकल के आता है, जो फाइनल फाइनल फिगर है ट्वेंटी वन करोड़ का।
इस 21 करोड़ के प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में अगर आप वैल्यूएशन निकालते हो ना तो पी रेशियो आपके सामने निकल के आता है 132 का। मतलब जिस वैल्यूएशन पे कंपनी आईपीओ लेके आ रही है, कंपनी अपनी रिचनेस, अपनी प्रॉफिटेबिलिटी, अपने एसेट्स के लिए प्रॉपर डिमांड कर रही है। और यहां पे कंपनी का ओएफएस भी एक मेजर पार्ट का। एक इंटरेस्टिंग अपडेट आपके लिए यह है कि ओएफएस में बेचने वाले शेयरों में सबसे ऊपर नाम है रेखा राकेश झुंझुनवाला का। मतलब एक मेजर इन्वेस्टर जिन्होंने सही टाइम में इस कंपनी में इन्वेस्ट किया था, वो भी यहाँ पे कंपनी में ओएफएस के थ्रू एग्जिट ले रहे हैं, अपने मेजर एलोकेशन को वो यहाँ पे एग्जिट करने वाले हैं। कंपनी का अगर आप रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करोगे तो 10.74% है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 18.39% है, debt to equity ratio company का कंफर्टेबल है 0.76 है debt to equity ratio. Total borrowing रफली सिर्फ 178 करोड़ की कंपनी के आज के दिन ईपीएस निकल के आ रहा है 2.94 का। ऑब्जेक्ट ऑफ इशू है, कंपनी अपनी जितनी भी बोरोइंग है उसको रिपेमेंट करना चाहती है, ओएफएस को पूरा करना चाहती है and general corporate purpose obviously हमारे सामने आ जाता है। पीयर कंपैरिजन में सबसे पहले आपके सामने नाम आता है वी मार्ट का, कंपनी लॉस में तो डायरेक्ट कंपैरिजन नहीं कर सकते। सेकंड नाम आता है वी टू रिटेल का, जिसका भी पी रेशियो आज के दिन 138 का चल रहा है। अगर आप वी टू रिटेल से बात करोगे तो उसके कंपैरिजन में कंपनी जो आईपीओ ला रही है वो ऐसा लग रहा है कि यार ये ऑलरेडी एक महंगी इंडस्ट्री, तो ऑब्वियसली महंगा ही आईपीओ आएगा। पर अगर इस आईपीओ की लिस्टिंग के बाद सपोज करते 30% या 40% लिस्टिंग पे गेन मिल जाता है, उसके बाद क्या यहां पे कंपनी इमीडिएटली वापस से बढ़ने की दमखम रखती है? वैल्यूएशन को ध्यान रखते हुए अगर आप इससे पूछोगे मुझे क्वेश्चन तो मुझे थोड़ा सा डाउटफुल लगता है। ओवरऑल अगर मैं इस आईपीओ को समराइज करूं तो इस वीक हमारे सामने इससे बेटर आईपीओ क्या अवेलेबल है? आंसर इज यस. पर क्या ये बहुत बुरा आईपीओ है? Answer is no. Industry अच्छी है, कंपनी प्रॉफिटेबल है, बाकी सारी चीजें ठीक है, पर जो वैल्यूएशन है वो बहुत महंगी है। यहां पे हमारे लिए जो प्राइस बैंड रखा गया है वो रखा गया है अपर साइड पे 389 का। I was expecting कि इस कंपनी का जो प्राइस बैंड आएगा वो 280 300 के आसपास का आएगा, तो एक ठीक वैल्यूएशन हम बोलेंगे कि हाँ चल ठीक ठाक प्राइस पे ये आईपीओ ला रहा है, पर ये थोड़ा महंगा आईपीओ आ रहा है। ग्रे मार्केट में ठीक रिस्पॉन्स है। मैं पर्सनली इस आईपीओ के लिए चेकआउट करने वाला हूं कि किस तरीके से चल रहा है anchor book and towards the second half, मतलब आप ये समझ लीजिए कि टुवर्ड्स द लास्ट डे जो होता है इसका रफली ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे के आसपास मैं इस आईपीओ में अपना फाइनल डिसीजन बनाऊंगा। लिस्टिंग गेन की बात करें तो लिस्टिंग गेन्स की एक्सपेक्टेशंस है, अभी भी बनी हुई है, पर क्या लिस्टिंग गेन के बाद भी इमीडिएटली ये स्टॉक चलता रहेगा, उस पर अभी भी थोड़ा सवाल उठे हुए हैं, जो हमें सोच समझ के अगर अप्लाई करते तो सिर्फ लिस्टिंग गेन को ध्यान में रखते हुए इस आईपीओ को स्टडी करना पड़ेगा। ये मेरा पर्सनल माइंडसेट बन रहा है। डीमैट अकाउंट नहीं है तो अपने हर एक फैमिली मेंबर के नाम से डीमैट अकाउंट खुला लीजिए। भर भर के अच्छे आईपीओ आने वाले हैं आने वाले समय में। इवन एनएसई ने भी फाइल कर दिया अपने आईपीओ के लिए, तो डीमैट जरूरी है। आप इवन अपने बच्चे के नाम पे और एचयूएफ के नाम पे डीमैट खुला सकते हैं, पर वो आपका ऑनलाइन नहीं खुलेगा। ऑनलाइन खोलने के लिंक तो मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको दे रखे हैं, पर अगर आप बच्चे का खुलवाना चाहते हैं डीमैट या फिर एचयूएफ का खुलवाना चाहते हैं तो मैंने एक helpline नंबर दे रखा है हमारी टीम का डिस्क्रिप्शन में, आप उनसे कनेक्ट करेंगे तो वो आपको कंप्लीट प्रोसेस में गो थ्रू करवाएंगे और आपका डीमैट खुलने में मदद करेंगे। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में, जिसका नाम है एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम टुमारो's मार्केट।
General market trend up trend में है और आज के दिन वापस से हमने देखा कि एफआईएस और डीआईएस ने दोनों ने परचेस करी थी 26 को, पर 27 को सिर्फ एफआईएस ने परचेस करी थी, डीआईएस ने थोड़ा बहुत माल बेचा था। मार्केट ने अपना आज के दिन वापस से एक फ्रेश हाई भी लगा दिया, पर जिस तरीके से यह हाई लगा है ना, देखिए बैक टू बैक मार्केट अपना गैप अप कर रहा है और अपने गैप को मेंटेन करते हुए एक पॉजिटिव क्लोजिंग दे रहा है, जो 9 दिन अभी ऑलरेडी मार्केट में हो चुके हैं। यूजुअली हम कहते हैं कि इलेवेंथ डे मार्केट के लिए रिवर्सल का शायद दिन हो सकता है और कंप्लीट माइंडसेट को देखते हुए कि किस तरीके से मार्केट ने अपने नए हाई लगाए हैं, अब हमें थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से मार्केट को देखना पड़ेगा। पुट कॉल रेशियो 1.30 के आसपास है जो कंफर्टेबल है, पर मार्केट के लिए अब इंट्राडे में क्या है मेरी कल की स्टडी, उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले जो मैं कॉल और पुट दोनों बेचता हूं, अगर मार्केट, ध्यान से सुनिएगा, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है या फिर गैप डाउन ओपन होता है तो मैं तो दोनों कॉल और पुट बेचने वाली स्ट्रैटेजी होती है एक्सपायरी के दिन पे उसको यूज कर लूंगा बारह साढ़े बारह बजे के आसपास तक। पर अगर मार्केट किसी भी सिचुएशन में गैप अप ओपन होता है तो कल के दिन मैं स्ट्रैटेजी को क्रॉस कर दूंगा। मैं पर्सनली स्ट्रैटेजी को यूज नहीं करूंगा, आप अपने हिसाब से स्टडी कर सकते हैं, मैं अपना माइंडसेट बता रहा हूं। यहां पे अभी तक पिछले 10 दिनों से आप देख रहे होंगे हम बैक टू बैक बात कर रहे थे कि भाई मार्केट में कहां बाय करना है, सिर्फ उसी पे फोकस करना है। पर अब सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए देखिए, कल हो सकता है कि कल मार्केट में एक्सपायरी आप देखोगे कि कल थर्सडे है मार्केट में और मंथली और दोनों वीकली एक्सपायरी, तो हो सकता है कल वापस से मार्केट अपना अच्छा परफॉर्म कर जाए। पर Friday can be an important reversal day जिसके ऊपर आपको ध्यान रखना होगा और रेडी भी रहना होगा। कल के लिए बहुत सिंपल सा स्टैंड है, अगर मार्केट में 24,950 का लेवल करता है तो मैं एक बार कॉशियस हो जाऊंगा और यहां पे एक बार ये 24,920 के नीचे सस्टेन करता है तो शायद इंट्राडे में शॉर्ट की ट्रेड भी यहां पे इनिशिएट कर सकते हैं विथ स्मॉलर क्वांटिटी, ध्यान रखा जाएगा। अगर यही दिन और ये कंप्लीट सेटअप बना हुआ होता फ्राइडे के लिए, मतलब थर्सडे को ही कंप्लीट सेटअप बनता, तब तो मैं पक्का ही नॉर्मल क्वांटिटी के साथ इसके नीचे जाती शॉर्ट मारता। पर क्योंकि कल के दिन एक्सपायरी है, मंथली एक्सपायरी भी है, ऑब्वियसली हमारी निफ्टी की एक्सपायरी भी है, तो हो सकता है कि कल मैनेजमेंट के चक्कर में एक बार यहाँ पे नीचे फ्रीक दिखा के एक बार वापस से बाउंस करवा के लोगों को ये विश्वास दिलाया जाए कि नहीं हम रिवर्सल कर ही नहीं सकते, और फिर मार्केट में कोई एक्चुअल थोड़ा बहुत रिवर्सल आना हो तो उसकी सिचुएशन बने। इस चीज को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे मैं क्वांटिटीज 20-30% ही यूज करूंगा, पर माइंड में रहेगा। पॉजिटिव ट्रेड करने का सिंपल सा सिनेरियो होता है कि अगर मार्केट गैप डाउन ही ओपन होता है 24,880 या फिर, अ, 870, 900 के आसपास, तो इमीडिएटली एक बार यहाँ पे बाउंस बैक के चांसेस बनेंगे जहां पे 100 पॉइंट का बाउंस बैक की स्टडी हो सकती है। अगर गैप ओपन हो गया तो कल के दिन के लिए मैं थोड़ा सा कंट्रोल कर जाऊंगा। बुलिश ट्रेड लेने से पहले सेटअप को 10 ईएमए का मिल रहा है वहां पे ले लिया, अलग बात है, इनसाइड कैनल मिल रहा है वहां पे ले लिया, अलग बात है। पर अब रैंडमली जाके मैं बुलिश ट्रेड नहीं ले सकता जो अभी तक मैं ले रहा था, बिकॉज मार्केट को जो लाइफ टाइम हाई टच करना था वो भी कर दिया, और अब मार्केट को 9 दिन बैक टू बैक हो चुके हैं। यूजुअली 11वां दिन रिवर्सल का होता है जो हमने हिस्टोरिकली देखा है, पर 10वें दिन से थोड़ा सा कॉशियस होना हमें स्टार्ट हो जाना चाहिए ऑन द बुलिश ट्रेड।
अगर यहाँ पे क्या मार्केट नीचे ओपन करके देखो, अगर यहाँ पे ओपन हुआ तो फिर भी एक बार ध्यान रखा जाएगा, थोड़ा सा शांति रखी जाएगी। देखिए अगर मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ तब तो हाँ बिल्कुल मैं एक बार बाउंस बैक के लिए प्ले कर लूंगा, कोई टेंशन की बात नहीं है। यहाँ पे ओपन हुआ तो और मेरे को इच्छा हुई कि यार मार्केट ने एक रेंज बना ली, मुझे बाउंस बैक के लिए प्ले करना है तो क्वांटिटीज कम रहेगी। अगर मैं इसके नीचे शॉर्ट करूंगा तो क्वांटिटीज थर्टी फोर्टी परसेंट रखूंगा। अगर यहाँ पे सीधा ये ब्रेकआउट हो रहा होगा तो कल के दिन में ये अवॉइड कर दूंगा, कहीं कोई बात नहीं, कभी-कभी हमें अवॉइड करना पड़ता है। बैंक निफ्टी की बात करें तो bank Nifty will be the leader अगर मार्केट को रिवर्सल दिखाना है तो। और इमीडिएटली देखा जाए तो कल के दिन ऐसा लग रहा है कि अगर मार्केट फ्लैट या फिर हल्का फुल्का गैप डाउन या हल्का फुल्का गैप अप भी ओपन हुआ बैंक निफ्टी में तो इमीडिएटली ज्यादा नहीं तो 51,350 तक तो टच कर ही जाएगा। ये 200 पॉइंट का move is easy to capture. अगर मार्केट इस रेंज में ओपन होता है तो पॉजिटिव साइड में ये कैप्चर करने का मूव इजी हो जाएगा। अगर मार्केट में रिवर्सल हुआ ना, देखिए कल इमीडिएटली मुश्किल है, पर अगर परसों भी होता है तो उसमें सबसे मेजर रोल आपका बैंक निफ्टी, रिलायंस जैसा स्टॉक, आईटी के कुछ सेगमेंट इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं, उसके ऊपर ध्यान रख लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा। आईपीओ हैवी वीक है तो आईपीओ के लिए प्रॉपर मैनेजमेंट ऑफ मनी कर लीजिएगा, वरना ऐसा लगेगा आपको कि यार इतने आईपीओ आ रहे हैं मैं अप्लाई नहीं कर पा रहा, क्योंकि एसएमई भी भर भर के आ रहे हैं और मेन लाइन भी भर भर के आ रहे हैं। Happy learning and I will see you very soon.